दोस्तों, आज के वीडियो में मैं आप लोगों के साथ में अपराजिता के पौधे को शेयर करने जा रही हूँ। तो दोस्तों, अपराजिता का पौधा हरा भरा और फूलों से भरा हुआ काफ़ी खूबसूरत लगता है। तो ऐसे में अगर आपके अपराजिता के पौधे पर इस समय पत्तियाँ पीली हो रही हैं, फ्लावरिंग कम हो गई है या बिल्कुल होना बंद हो गई है, आपके पौधे की भी ग्रोथ रुक गई है, तो अब आपको इस समय अपने अपराजिता के पौधे पर ऐसे कौन-कौन से कामों को करने के साथ में ऐसी कौन सी फर्टिलाइज़र को डालना होगा जिससे कि आपके पौधे पर फिर से एक बार नई ग्रोथ स्टार्ट हो जाए और नवंबर तक पौधे पर बराबर फ्लावरिंग होती रहे। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का अपने चैनल पर एक बार फिर से स्वागत है। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को आगे बढ़ाते हैं और वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो दोस्तों, अपराजिता के पौधों को कई नामों से जाना जाता है, जैसे shankpuspi, विश्वकांता, ब्लू पी के नाम से। चूँकि ये बेहद शुभ पौधों में गिना जाता है, इस वजह से इसे सभी लोग अपने घर में लगाना पसंद करते हैं। दोस्तों, इसी के साथ में ये एक परमानेंट फूल वाली बेल होती है और एक बार अगर इसे आपने अपने घर में लगा लिया तो फिर इसके जो बीज तैयार होते हैं उससे अगले सीजन में फिर से नए पौधे तैयार हो जाते हैं। इनके फूल काफ़ी खूबसूरत होते हैं। अक्सर इसमें तीन कलर के फूल आते हैं, बैंगनी, सफ़ेद और गुलाबी। दोस्तों, सबसे पहले अगर आपके अपराजिता के पौधे पर फ्लावरिंग बंद हो गई है और ग्रोथ भी उसकी रुक गई है तो आप अपने पौधे को धूप में उठाकर रख दें अगर कहीं ऐसी जगह रखा है जहां उस पर पूरी देर की धूप नहीं आ रही है, क्योंकि जो अपराजिता का पौधा होता है वो पूरी तरीके से धूप वाला यानी कि गर्म माहौल का पौधा है और जब तक इसको गर्म माहौल मिलता है तब तक इस पर फ्लावरिंग होती रहती है। और अभी दिन का टेम्परेचर काफ़ी है इसलिए इस पर फ्लावरिंग होती रहेगी। जैसे ही टेम्परेचर 15 डिग्री सेल्सियस के नीचे जाने लगता है और रात को ओस गिरना शुरू हो जाता है तो अपराजिता के पौधे पर धीरे-धीरे फ्लावरिंग कम होने लगती है और जैसे ही तेज़ ठंडक पड़ने लगती है और इस पर फूल आने बंद हो जाते हैं। लेकिन दोस्तों, अभी सर्दी इतनी नहीं पड़ रही है और अभी आपका पौधा फिर से एक बार हरा भरा हो सकता है, इसलिए आप अपने पौधे को उठाकर पूरी धूप वाली जगह पर रख दें। दूसरी चीज़ दोस्तों ध्यान देनी है कि इस समय अपराजिता के पौधे को ना तो बहुत कम पानी देना है और ना बहुत अधिक पानी देना है, क्योंकि अगर आप बहुत कम पानी दे देंगे तो पौधा हरा भरा नहीं रहेगा, पत्तियों में ताजगी नहीं रहेगी और आपको पौधा स्वस्थ सा नज़र नहीं आएगा। इसके अलावा अगर आप बहुत ज़्यादा पानी दे देंगे तो ठंडक की वजह से पौधे की मिट्टी में काफ़ी नमी बनी रहेगी, जिस वजह से पौधे में आयरन और कैल्शियम की कमी धीरे-धीरे होने लगेगी, क्योंकि जड़ें अच्छी तरीके से खाना नहीं बना पाएंगी। तो पानी का विशेष ध्यान रखें जिससे कि पौधे की पत्तियां पीली होकर नीचे ना गिरें। तो मिट्टी में बस इतना ही पौधे को पानी दें जितना कि मिट्टी में नमी बनी रहे।
अब दोस्तों बात करते हैं कि अगर आपके अपराजिता के पौधे की ग्रोथ रुक गई है, फ्लावरिंग आनी बंद हो गई है, तो सबसे पहले आप अपने अपराजिता के पौधे की अच्छी तरीके से प्रूनिंग कर दें, क्योंकि किसी भी पौधे पर जब प्रूनिंग करी जाती है तभी उस पर नई ब्रांचें आती हैं और उन्हीं ब्रांचों पर कलियाँ और फूल निकल कर आते हैं, क्योंकि पुरानी ब्रांचों पर ना तो फूल आते हैं और ना कलियाँ बनती हैं, क्योंकि उसकी ग्रोथ स्टॉप हो चुकी होती है। इस तरीके से जब आप अपने अपराजिता के पौधे की अच्छी तरीके से प्रूनिंग कर देंगे तो और ऊपर से जब आप फर्टिलाइज़र देंगे तो आप खुद ही देखेंगे कि तीन से चार दिन में अपराजिता के पौधे पर एक नई ग्रोथ स्टार्ट हो गई है। प्रूनिंग करने के बाद में गमले की अच्छी तरीके से साफ सफाई कर दीजिए, खरपतवार हटा दीजिए और गुड़ाई करके मिट्टी को लूज कर दीजिए, जिससे कि नीचे जड़ों तक हवा जाने लगे। इसके अलावा मेन तने के आसपास अगर कोई ख़राब डालियाँ हैं या डालियाँ किसी भी तरीके की हैं तो उनको हटा दीजिए, जिससे कि अपराजिता का मेन तना खुल जाए और उस पर धूप लगने लगे और पौधा फिर से एक नई ग्रोथ को स्टार्ट कर सके। चलिए दोस्तों, अब बात करते हैं कि इस समय अपराजिता के पौधे को ऐसी कौन सी फर्टिलाइज़र देनी है जिससे कि पौधे में एक नई ग्रोथ के साथ में फिर से फ्लावरिंग स्टार्ट हो सके। तो दोस्तों, अगर आपका पौधा 10 इंच के गमले में लगा हुआ है तो उसके लिए आप एक चम्मच सरसों खली के पाउडर को ले लें और गुड़ाई करी हुई मिट्टी में अच्छी तरीके से मिला दें, क्योंकि इस फर्टिलाइज़र में नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटेशियम के साथ में बहुत से पोषक तत्व पाए जाते हैं जो कि सर्दियों में पौधों को दी जाने वाली bestfertilizer के रूप में काम करते हैं। दूसरा, इस फर्टिलाइज़र की खासियत होती है कि इसमें गर्माहट होती है, इसलिए सर्दियों में इस फर्टिलाइज़र को जब पौधे की मिट्टी में मिलाया जाता है तो उस मिट्टी में गर्माहट आ जाती है, जिसकी वजह से पौधे की जड़ें खराब नहीं होती हैं और सर्दियों में भी पौधा स्वस्थ बना रहता है। दोस्तों, अगर आप इसको लिक्विड रूप में अपने पौधों में इस्तेमाल करना चाहते हैं तो एक चम्मच आप सरसों खली पाउडर को ले लें और आधे या एक लीटर पानी में 24 घंटे के लिए भिगो कर छोड़ दें। 24 घंटे के बाद में बिना छाने उसको अच्छी तरीके से चलाकर गमले की मिट्टी में मिला सकते हैं। अगर आपके पास सरसों खली नहीं है तो आप जो घर में सरसों किचन में इस्तेमाल होती है मसाले के रूप में, आप उसको पीस कर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। दूसरी फर्टिलाइज़र आपको पौधे पर स्प्रे के रूप में करनी होगी, तो ये है एप्सम सॉल्ट, जिसमें कि मैग्नीशियम सल्फेट, नाइट्रोजन, फास्फोरस और सल्फर जैसे मिनरल्स भरपूर मात्रा में पाए जाते हैं। और दोस्तों, इसका जब इस्तेमाल किया जाता है तो पौधा काफ़ी हरा भरा और पौधे में फ्लावरिंग जल्दी स्टार्ट होती है, क्योंकि ये पौधे की सेल्स को तेज़ी से बढ़ाने का काम करती है। और सर्दियों के समय में अक्सर पौधे में मैग्नीशियम और नाइट्रोजन की कमी हो जाती है। तो इसको इस्तेमाल करने के लिए आप एक लीटर साफ पानी लें, उसमें एक चम्मच एप्सम सॉल्ट को अच्छी तरीके से घोलकर जब सलूशन तैयार हो जाए तो पौधे पर स्प्रे पंप में भरकर अच्छी तरीके से स्प्रे कर दें।
तो दोस्तों, हर हफ्ते में अगर एक बार आप इसका स्प्रे करते हैं और हर पंद्रह दिन में एक बार आप सरसों खली का पाउडर की फर्टिलाइज़र बनाकर अपने अपराजिता के पौधे को देते हैं तो सर्दी में भी आपका अपराजिता का पौधा हरा भरा और फ्लावरिंग करता रहेगा।
इन फर्टिलाइज़र्स के अलावा दोस्तों आप ओनियन पील फर्टिलाइज़र्स और बनाना पील फर्टिलाइज़र्स की भी लिक्विड फर्टिलाइज़र हफ्ते में एक बार अगर अपने आप अपराजिता के पौधे में रेगुलर डालते रहते हैं तो भी आपका अपराजिता का पौधा हरा भरा रहेगा, साथ में उसमें फ्लावरिंग भी होती रहेगी। तो उम्मीद करती हूँ कि आज का वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करें। मिलती हूँ किसी अगले वीडियो में किसी नई जानकारी के साथ में। तब तक के लिए दोस्तों हैप्पी गार्डनिंग।